ये प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस है, कॉन्टिन्यूअस है।
हाँ जी मैम।
आ रहा हूँ, कंटिन्यूअस, कंटिन्यू मतलब जो चलता रहा है, चलता हो हो रहा है, है ना, होता हो मतलब चल ही रहा है, उसको बोलते हैं कंटिन्यूअस। तो I am coming का क्या होता है, मैं आ रहा हूँ,
जी, जी। जी, जी।
ये है प्रेजेंट कंटिन्यूअस, ठीक है।
हुँ।
अभी नंबर थ्री पे आप देखो, I have come, I have come, है ना।
जी, जी, जी।
तो इसमें क्या है, मैं आ गया हूँ, आ गया हूँ। तो ये जो आ, मैं I have come, मैं आ गया हूँ, ये है प्रेजेंट परफेक्ट टेंस, ये है प्रेजेंट परफेक्ट टेंस, ठीक है। आप लोगों को दिखाई दे रहा है, समझ में आ रहा है?
यस मैम यस मैम आ रहा है मुझे बहुत अच्छे से।
अच्छा ठीक है। और नेक्स्ट में आप देखो, यहाँ में I have, यहाँ पे फिर लिखते हैं, लिख रहे हैं I have been coming, यहाँ पे मैं आ रहा हूँ सेम ही है, पर ये थोड़ा सेंटेंस बाद में बताएंगे इसमें क्या ये है। मैं आ आता आ रहा, मतलब आता आ रहा हूँ अगर लिखेंगे तो आपको,
Present present perfect continuous.
हाँ वेरी गुड, ये है प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस, ठीक है, ये है प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस, ठीक है, समझ में आ गया। अभी यहाँ पे मैं एक चीज बोलना चाहूंगी, यहाँ पे देखिए, जब मैंने आई कम लिखा, यहाँ पे देखिए मैं आई कम लिखा, मैं आता हूँ, तो ये जब मैंने कम लिखा मैं आता हूँ, ये ता और हूँ, और जब मैंने I N G लगा लिया तो इसमें रहा हूँ आ गया, रहा हूँ आ गया।
Class में आते मैं पढ़ता हूँ रात।
इसे गौर करिए आप, लिखने की कोई ज़रूरत नहीं है, ठीक है, आप लोग गौर करिए। आ रहा हूँ, I N G लगाने के बाद ही ये आ रहा हूँ, और आ गया हूँ, यहाँ पे गया हूँ, आ गया हूँ, तो हैव लग गया, और कम का थर्ड जो वर्ब है उसका आ, क्या पोजीशन है, उसका position verb third form of verb हो गया, ठीक है, समझ गए? हेलो हेलो,
है।
हेलो, हाँ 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 ठीक है,
हाँ जी, हाँ जी मैम। यस मैम यस मैम समझ गए। हाँ, हाँ, मैम आपको मेरी आ रही can you
हाँ हाँ हाँ, can you, हाँ मुझे आवाज़ आ रही है आप लोगों की, ठीक है।
जी, जी।
I have been coming, तो I have been coming में क्या हो रहा है, मैं आ रहा हूँ, तो इसमें हैव बीन कमिंग, have एक लग गया, बीन एक लग गया और कम के बाद I N G लग गया, तो इसको कहते हैं perfect, present perfect continuous tense. ठीक है, समझ में आ गया?
जी मैम।
तो यहाँ पे आप लोगों को कुछ पूछना है, आप लोग बोल, कुछ पूछना चाहते हो कि हैव कहाँ से आ गया, बिन कहाँ से आ गया, या ये कभी-कभी कम हो जाता है, कभी-कभी आईएनजी हो जाता है, ऐसा क्यों होता है?
Yes ma'am yes ma'am.
ये सवाल आप लोगों के मन में होंगे।
मतलब हैव कहाँ से आया है ये सही में है।
हाँ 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 हाँ, जैसे आ, आ रहा हूँ मैं एम आ गया, आ गया हूँ मैं हैव आ गया, जिस आ रहा हूँ मैं हैव बीन कमिंग, फिर आईएनजी आ जाता है, किसी में आईएनजी नहीं आता है, किसी में ए- एकदम कम ही होता है, तो ये क्या हो रहा है, ये मतलब मामला क्या है, तो ये बताएंगे।
हम्म। हाँ।
जो प्रेजेंट सिंपल टेंस के बारे में मैंने बता ही दिया था। प्रेजेंट सिंपल टेंस में क्या होता है, आप बोलो मुझे। प्रेजेंट सिंपल टेंस में जो सब्जेक्ट है उसके साथ जो वर्ब होता है वो वर्ब एज it is बैठ जाता है, है ना?
present ma'am प्रेज़ेंट सिंपल आता है।
हम्म हम्म हाँ हाँ बोलिए। हम्म हम्म
यस, यस, yes ma'am.
हम्म।
हाँ, एज it is बैठ जाता है, उसमें कोई दूसरा कुछ नहीं होता है ना।
पागल हो क्या?
जैसे प्रेजेंट मैं आता हूँ, मैं आता हूँ मैं आई कम, मैं जाता हूँ आई गो, मैं खाता हूँ आई ईट, ऐसा होता है ना।
Ji.
तो यहाँ पे देखिए आज
हम्म। जी।
Yes ma'am, yes.
हम, आज हम और एक इसके और हम बात करेंगे आज I am coming, I am coming के बारे में, और वो प्रेजेंट सिंपल नहीं है, उसे कहते हैं present continuous tense.
Yes ma'am.
Continuous, continuous का मतलब ऐसे ही आपको पता है जो कंटिन्यू चलता रहे, है ना, चल रहा है।
चल रहा है।
तो यहाँ पे एम कहाँ आ गया, कहाँ क्यों आ गया और I N G क्यों आ गया, तो ये दोनों जानने से पहले मुझे ये जानना पड़ेगा, जब मैं बोलूँगी कि मैं आ रहा हूँ, जब रहा हूँ रही हूँ वैसे वर्ड होंगे सेंटेंस में, उसमें आपको समझना होगा इसमें वर्ब कोई auxiliary verb is am are होगा, कोई ऑक्सिलरी, ऑक्सिलरी वर्ब कहते हैं जिसे हेल्पिंग वर्ब कहते हैं, हाँ हाँ, उसे कहते हैं इज होगा, नहीं तो एम होगा, नहीं तो आर होगा।
हेल्पिंग वर्ब। जी।
और इसके साथ जो वर्ब है, मेन वर्ब है, come, go, eat, write, read, ये जो मेन वर्ब है उसके पीछे आईएनजी ऐड हो जाएगा।
And वो ही जब आईएनजी ऐड हो जाएगा तब वो प्रेजेंट सिंपल नहीं कहलाएगा, वो that will be called present continuous tense.
okay. वो continuous हो जाएगा।
रहा हूँ, रही हूँ, रहे हैं, रहा है, like that, if the sentences are coming in such ways. ठीक है, समझ गए? तो यहाँ पे मैं आप लोगों को एक सेंटेंस देती हूँ, जैसे मैं, जैसे रमेश, ओके, एक एक जैसे मैं देती हूँ, सॉरी रमेश का मैंने English में लिया, लिख लिया, आप लोग इसे करके दिखाओ मुझे।
यस।
रमेश, रमेश खेल रहा है, खेल रहा है, रमेश
क्या?
रमेश खेल रहा है।
Ramesh is playing.
खेल रहा, Ramesh is playing, very good, Ramesh is playing. Now Abhishek, it's your turn to say.
मुझे क्यों नहीं बोलने देती हो Himanshi?
Now Abhishek, it's your turn to say.
Okay, okay.
You tell me the sentence. Uh, आप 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 मुझसे मुझसे बात कर रहे हो, कर रहे हो।
जी, जी, मैम बताइए। आप हुँ।
इसका क्या मतलब फॉर्म, ट्रांसफॉर्म, ट्रांसलेशन आएगा, आप बोलो। आप मुझसे बात कर रहे हो। बात करना English को क्या बोल रहे हैं?
आप मुझसे बात कर रहे हो।
बात करने को क्या बोलते हैं English में?
We uh talking,
Talking, talk.
Talking. तो क्या होगा अभिषेक, आप बोलो।
talk talk talking.
आप मुझसे बात कर रहे हो,
Are
क्या बोले?
are you are you talking me?
Hmm, you are, you are, you are talking to me, to me, you are talking to me.
You are.
ठीक है, आप मुझसे बात कर रहे हो। तो यहाँ पे आर क्यों आया और आईएनजी क्यों आया, अभिषेक आप बोल सकते हो?
हाँ मैम, इसमें इसमें आईएनजी इसलिए लगाया क्योंकि ये प्रेजेंट जो पूरा सेंटेंस है वो कंटीन्यूअस है और इसमें हम रहे हैं तो हमें अगर रहे हैं, रहा और है तो
हाँ आपने ठीक कहा। हाँ हाँ हाँ
आ रहा है कि हाँ ये कंटिन्यूअस है और इसमें आईएनजी भी जुड़ेगा और आ, अपना ये वर्ब भी लगेगा अपना वर्ब के साथ में आई वर्ब are आईएनजी और ये सारी चीजें जुड़ने
हाँ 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 तो तो
मतलब अगर
लगता है is M R.
हाँ ये
Continue चल रही है तो उसमें आईएनजी लगेगा वर्ब के साथ।
आईएनजी और सब्जेक्ट क्या, अगर यू है तो आर होगा, आई है तो एम होगा, और कोई मतलब शख्स है, कोई इंसान है, कोई जगह है तो यहाँ पे इज होगा।
You are talking to me.
ठीक है, तो और एक सेंटेंस मैं बता रही हूँ, इसको आप बताओ। हम हम
ठीक है मैम। जी।
हम
हम
गाना गा रहे हैं, हम गाना गा रहे हैं।
हम गाना गा रहे हैं।
तो इसका क्या होगा ट्रांसलेशन? हम गाना गा रहे हैं।
We are sing a song.
We we are singing, sing नहीं होगा यहाँ पे, सिंग के बाद जो main verb उसके बाद पीछे आईएनजी आ जाएगा, ठीक है।
We are sing a song. We are singing.
We are singing a song.
We are singing a song.
हाँ, वी आर, आईएनजी को भूलना नहीं है, जब रहे हैं होगा आईएनजी को भूलना नहीं है, इसको लगाना ही होगा, ठीक है।
बोलने नहीं दे रहे थे मुझे।
We are singing a song, हम गाना गा रहे हैं, ठीक है। नेक्स्ट हिमांशी आपके लिए है, हिमांशी आपके लिए है, आप बोलो।
मैंने कहा था मुझसे पूछो।
सबिता, सबिता अभी, सॉरी मैंने सबिता को English में लिख लिया, सबिता अभी पढ़ रही है, पढ़ मतलब पढ़ना, ठीक है, पढ़ रही है, क्या होगा
ओके। सही है। जी। हम्म।
आप बोलो आंसर। सबिता अभी पढ़ रही है,
कोई नहीं। हम्म।
What is the answer here?
Savita now, Savita now reading.
Sabita, Sabita, yes correct,
Savita is reading now. Savita is reading now.
Savita is reading now.
yes correct, correct Abhishek.
क्या है?
Sabita is reading now.
Ma'am गलत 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 बताएगी तो करेक्ट करना पड़ेगा ना।
हाँ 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 हाँ, आप जो हो करेक्ट करने के लिए।
यार तो मुझे बोलने दो, मुझसे पूछ रही है मैम।
तो आ, नाव क्यों आगे लगाती हो तुम हर चीज में?
<laughs> हाँ अच्छा ठीक है, कोई बात नहीं, हिमांशी भी सीख लेगी। सबिता इज, आ, क्या बोले, reading now, Sabita is reading now, that is the answer. पढ़ रही है, रीडिंग नाउ, कर रही है, डूइंग नाउ।
मैडम ये हर जगह और नाव को आगे लगा देती है।
हाँ, नाउ अगर लास्ट में जाएगा ना तो इसे दिखने में भी ये जो सेंटेंस है that would look nice. So you try to use now और whatever the words after, after the subject, verb and object, what are the objects are there remain in the sentence that you just place them after all the things are uh, done, main important things are done. सभी ज़रूरी काम होने के बाद आप ऑब्जेक्टिव जो बाकी के सेंटेंस रह जाते हैं नाउ या कुछ और भी, तो आप इसे पीछे लगाना है।
मैम मेरी आदत है।
आदत को चेंज कर दीजिए हिमांशी, ठीक है, चेंज कर दीजिए।
ठीक है मैम।
हाँ ठीक है, तो अभिषेक के लिए, हम्म, हाँ हाँ, अभिषेक के लिए और एक सेंटेंस मुझे, अ, याद आया, आप बोलिए।
मैम तो किसी को बोलने का चांस देना चाहिए।
अ, स्नेहा, स्नेहा, स्नेहा
जी।
क्या मैम?
का, हाँ लिखिए।
मैम मेरा मेरा इसकी बेस्ट फ्रेंड का नाम है।
अच्छा ये मुझे कैसे पता चल गया?
सुन लो ना।
अच्छा, स्नेहा एक
स्नेहा है।
इसने
स्नेहा यहाँ स्नेहा यहाँ आ रही है, यहाँ आ रही है, स्नेहा यहाँ आ रही है, इसका क्या आंसर होगा?
Sneha Sneha
हाँ।
Sneha is coming there.
hmm. यहाँ का English होता है हियर, ठीक है, हाँ हियर, और वहाँ का English होता है देयर, ठीक है।
Here.
हम्म Sneha is coming here, Sneha यहाँ आ रही है, ठीक है। तो आप लोगों को प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस में कुछ जानना है, जो बात आपको कुछ पूछना है कि ऐसा क्या है और कुछ को, कोई सवाल है तो आप मुझे पूछ सकते हो।
मैम मेरा क्वेश्चन है कि नेम के साथ हम इज लगाएँगे ऐसा।
हम्म हम्म।
नेम के साथ इज लगेगा यू के साथ आर लगेगा वी के साथ आर लगेगा। और दे के साथ क्या लगेगा मैम?
हाँ और क्या बोले?
ठीक है।
They are.
अच्छा ठीक है, आपका आपका सवाल आपका सवाल मुझे समझ में आ गया।
Ma'am they के साथ are use करेंगे।
और अभिषेक आप बोलो, आपका कोई सवाल है? अभी हम स्नेहा का, हिमांशी का आंसर देंगे।
मैडम
हम्म कोई सवाल है?
मैडम ये तो मुझे आता था।
क्या बोले?
रीडिंग करवाएँगे ना सब पता चलेगा।
हाँ अभिषेक, आपको आपको कुछ पूछना है?
मैडम ये तो मुझे
हाँ बोलिए।
नहीं मैडम मुझे ये आता है, मैंने ऑलरेडी आप पहले से पढ़ा हुआ था थोड़ा।
क्यों रहे हो?
चलो चलो ठीक है ठीक है, अगर आपने पहले से पढ़ा हुआ है तो मेरा काम थोड़ा आसान हो गया। ये ये ऐसा करना अभिषेक, आप ऐसा करना, पढ़ के पढ़ के पढ़ के आना अभिषेक, आप पढ़ते पढ़ पढ़ के पढ़ के आना तो मुझे अच्छा लगेगा और मेरा काम भी थोड़ा आसान हो जाएगा।
मैम मैम पहले से नहीं आपने उस दिन पढ़ाया था ना, उस दिन प्रेजेंट पढ़ाया था ना, मैं रात में पढ़ता हूँ। मैम पता है मैं ग्या- साढ़े ग्यारह बजे तक पढ़ाई कर रहा हूँ।
एक बार अगर और बोले।
अच्छा बहुत अच्छा बहुत अच्छा, ओके। तो अभी हम देखते हैं यहाँ पे is M R, जैसे आई और होता है यू, फिर दे होता है, फिर वी होता है, और फिर किसी का नाम रमेश तो मैंने कुछ लिखा है, मतलब कोई कोई भी नाम होगा, ठीक है, कोई भी नाम या कोई आ, मतलब कंट्री का नाम कुछ भी अगर यहाँ पे होता है तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, आई जो सिंगुलर है, आई सिंगल है ना, तो इसमें क्या आ जाएगा,
जी।
यस।
जी।
एम आ जाएगा। आई के साथ ही एम होता है और किसी के साथ एम नहीं होता, ये तो आप लोगों को पता ही है। यू यू अगर अगर सिंगुलर है, अगर आप हो तो ये आर हो जाएगा, और अगर प्लूरल भी है यू तो भी आर हो जाएगा, मतलब आप लोग हो तो भी ये आर ही रहेगा।
जी मैम।
यू के साथ एम नहीं होगा, इज कभी नहीं होगा और आर ही आर होगा, ठीक है। इसके बाद दे, दे के बाद इज नहीं होता है, दे के बाद आप लोगों को आर ही लिखना होगा क्योंकि दे प्लूरल नंबर है।
ठीक है मैम।
दे मतलब क्या है, आ, इसको कहते हैं आ, बहुत सारे लोग हैं ना, वे बोलते हैं, वे लोग आ रहे थे, ऐसा है, तो ऐसा है।
जी।
इसके बाद वी, वी के मतलब, वी का मतलब होता है हम, और we singular है या प्लूरल है?
We singular noun है, सिंगुलर प्रोनाउन है या प्लूरल प्रोनाउन?
मैम ये ना प्लूरल है। मैम हम मतलब कई लोग आ गए ना प्लूरल।
हाँ, कई लोग, ये सिंगुलर है या प्लूरल है?
प्लूरल है मैम।
हाँ, वेरी गुड, ये प्लूरल है तो इसमें क्या होगा? इज होगा, एम होगा या आर होगा?
Ma'am are.
Are.
Are होगा, वेरी गुड। तो रमेश, रमेश जो है ये एक इंसान है या दो इंसान है?
एक इंसान है मैम।
एक इंसान है तो रमेश इज होगा। अगर रमेश और कोई किसी और का नाम रमेश और नरेश ऐसा अगर एंड आ गया, दो इंसान हो गए तो आर हो जाएगा, ठीक है।